गजा पट्टी के बिल्कुल नज़दीक मैं इस वक्त पहुंचा हूं। ज़ी न्यूज़ पहला ऐसा चैनल है जो ग्राउंड जीरो पर यहां तक पहुंच पाया है। हमास ने यहीं पर पहला आतंकी हमला किया था। यह Sderot शहर है। इस पूरे सड़क पर आपको इस वक्त सन्नाटा दिखाई पड़ेगा। यहाँ पर हमास के आतंकी इन सड़कों पर घूमकर गोलीबारी कर रहे थे, आम लोगों पर गोलियां चला रहे थे, उन्हें लगातार गोलियों से मार रहे थे, किडनैप करने का प्रयास कर रहे थे। ये वो कुछ रेस्टोरेंट हैं जहां पर उस वक्त आम लोग खाना खा रहे थे, कॉफ़ी पी रहे थे, चाय पी रहे थे, लेकिन ये सभी यहाँ पर तुरंत भागे। और अभी भी देखिए उस दिन के तमाम चीज़ें आपको यहाँ पर पड़ी हुई दिखाई पड़ेंगी। पूरा ये लॉक कर दिया गया है, कोई यहाँ पर आने की हिम्मत नहीं कर पा रहा है क्योंकि हमास के आतंकी अभी भी इस इलाके में छिपे हुए हैं। हमें कई फोर्सेस के जवान ने बताया कि आप अपने खतरे पर इस इलाके में जा रहे हैं, आप अपना ध्यान रखकर जाइएगा, सतर्क रहिएगा, क्योंकि हमास के आतंकी अभी भी इन इलाकों में छिपे हो सकते हैं जो हमला कर सकते हैं। क्योंकि यहाँ पर जो भी लोग सात अक्टूबर को मौजूद थे उन पर गोलियों से हमला करते हुए हमास के आतंकी इसी सड़क से भाग रहे थे। जो तस्वीरें आपने सोशल मीडिया और मीडिया में देखी होंगी वो यहाँ पर मौजूद रहा है। और इसके ठीक बगल देखिए बंकर्स भी यहाँ पर बने हुए हैं कि अगर हमास के आतंकी वहां से हमला करे तो यहाँ पर छिप। देखिए मैं कैमरा में से कहूंगा थोड़ा नजदीक आए, एक तस्वीर दिखाता हूं। यहाँ पर खून के निशान आपको दिखाई पड़ेंगे। लोगों ने छिपने का प्रयास किया होगा, लेकिन जो आतंकी थे वो ढूंढ ढूंढ कर लोगों को मार रहे थे। जो लोग इस बंकर में आकर भी छिपे होंगे उन्हें मारने का प्रयास हमास के आतंकियों ने किया होगा। देखिए खून के निशान आप इस दीवार पे देख सकते हैं। बहुत भयावह तस्वीर है, बहुत ज्यादा, क्योंकि जो हमास के आतंकी उन्होंने किसी को नहीं छोड़ा। मासूम बच्चे, बुजुर्ग, महिलाएं, हर किसी को अपना टारगेट बनाया, निशाना बनाया। और अब आपको मैं इधर की तस्वीरें दिखाता हूं। ये एक छोटा सा स्कूल है जो कि बंद पड़ा हुआ है, या मैं नहीं समझ पा रहा हूं क्या लिखा है क्योंकि हिब्रू में ये लिखा हुआ है, पर मैं तस्वीरें देख के समझ पा रहा हूं कि यहां पर काफ़ी लोग इकट्ठा होते रहे होंगे। लेकिन यहां पर भी हमास के आतंकियों ने हमला किया और फिलहाल ये सब कुछ बंद पड़ा हुआ है। ज़्यादा देर हम यहाँ पर रुकने की स्थिति में नहीं है, इसलिए आपको जल्दी से इस जगह से रिपोर्ट दिखा रहे हैं, क्योंकि जो यहाँ पर हमास के आतंकी आए थे वो वो लगातार यहाँ पर हमले कर रहे थे और हालात ऐसे बने हुए हैं। आपको मैं इस तरफ की तस्वीर दिखाता हूं। इधर जहां पर हम इस वक्त पहुंचे हैं, इन घरों में घुस घुस कर लोगों को हमास के आतंकी मार रहे थे, एक एक घर का दरवाज़ा तोड़ रहे थे। ये कुछ छोटे छोटे घर यहाँ पर बने हुए हैं जहां पर ये हमास के आतंकियों ने हमला बोला। किसी भी घर को नहीं छोड़ा था, जो टूट सकता था वहां पर गोलीबारी कर रहे थे। ये वो जगह है जहां पे हमास के आतंकियों ने पूरी तरह से लोगों को मारा है और जो लोग आसपास यहां पर मौजूद थे एक एक घर का दरवाजा तोड़कर वो घरों के अंदर जा रहे थे। और जो लोग पब्लिक में बैठे थे उन पर गोलियां चला रहे थे। हमास के आतंकियों ने सबसे ज्यादा जो हमला किया है वो इसी इलाके में किया है, Sderot के, जहां पर ज़ी न्यूज़ की टीम इस वक्त मौजूद है। कैमरामैन एस जयदीप के साथ विशाल पांडे, Sderot, Israel.